नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका अपने YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे कि क्या आप backfilling करवाने के बाद सीधा छत डलवा सकते हैं या हमें पहले पीसीसी करवानी चाहिए। और इस वीडियो में हम एक और सवाल का जवाब जानेंगे कि क्या हम बिना backfilling करवाए छत डलवा सकते हैं क्या। तो मित्रों, यह वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो मित्रों, सबसे पहले हम अपने पहले सवाल का जवाब जान लेते हैं कि क्या हम बिना फ्लोर पीसीसी किए छत डाल सकते हैं क्या। तो दोस्तों, यदि मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के मुताबिक आपको बताऊं तो मेरी नजर में यह ऑप्शन बहुत गलत है, क्योंकि दोस्तों यहाँ हमें backfilling पर बल्ली फंटे लगाने पड़ते हैं। ऐसे में दोस्तों, जो आप लोगों ने नई नई मिट्टी भरवाई होती है वह छत के लोड के कारण या पानी लगने से सेटल हो सकती है, जिससे दो गंभीर परिणाम हो सकते हैं। पहला तो आपकी छत में डिफ्लेक्शन आ सकता है, क्योंकि नई नई छत में इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती है कि वह बिना बल्ली के सपोर्ट के खुद को सस्टेन कर पाए। दूसरा, आपकी शटरिंग फेल कर सकती है, इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि backfilling करवाने के बाद सबसे पहले आपको Soil का कॉम्पैक्शन करवाना है, उसके बाद आपको सबसे पहले बेस slab डलवानी है और उसके बाद ही हमें उसके ऊपर शटरिंग को बांधना है। दोस्तों, यदि आप लोग मिट्टी में शटरिंग खड़ी करवाते हो तो ऐसा नहीं है कि वह गलत है, लेकिन उसमें रिस्क इस बात का रहता है कि मात्र कुछ एमएम भी मिट्टी सेटल डाउन हो गई तो आपका काम खराब हो सकता है। कई बार दोस्तों अच्छा खासा कॉम्पैक्शन करवाने के बाद भी 100 में से एक आध जगह Soil सेटल हो जाती है। ऐसे में यदि आप लोग Soil को पहले ही कॉम्पैक्ट करके उस पर पीसीसी कर दोगे तो settlement होने की संभावना ना के बराबर हो जाएगी। इसलिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि पहले आप बेस slab डलवाइए, चाहे आप पीसीसी की बेस slab डाले या फिर RCC की, लेकिन सबसे पहले बेस slab डाले और फिर जाकर ही छत की ढलाई करवाए। अब दोस्तों चलते हैं दूसरे प्रश्न पर कि क्या हम backfilling करवाने से पहले ही छत की ढलाई करवा सकते हैं क्या। तो दोस्तों इसका जवाब है कि हाँ, आप लोग करवा सकते हो, लेकिन इस काम में आपका फालतू का पैसा ज्यादा खर्च होगा, क्योंकि बिना backfilling के आपको हाइट अचीव करने के लिए बहुत लंबी लंबी शटरिंग लगवानी होगी। ऐसे में दोस्तों बल्ली वगैरह की शटरिंग के लिए हो सकता है कि जॉइंट का उपयोग किया जाए और जॉइंट के उपयोग से शटरिंग फेल होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है। आपके पास दूसरा ऑप्शन यह आता है कि आप स्टील पाइप का उपयोग करके शटरिंग को करवाएं, लेकिन दोस्तों इसमें भी आपका अच्छा खासा एक्स्ट्रा खर्चा आएगा, जो कि पैसे की बर्बादी होगा। और मित्रों, backfilling तो आपको छत डालने के बाद भी करवानी ही होगी, इसलिए बेहतर है कि हम पहले ही backfilling करवा ले ताकि हमारा एक्स्ट्रा खर्चा बच जाए। और दोस्तों सिर्फ शटरिंग का ही नहीं बल्कि छत डालने के बाद backfilling करवाने में भी हमारी लेबर की कॉस्ट एक्स्ट्रा लगती है, इसलिए मैं इस ऑप्शन को रिकमेंड नहीं करता हूं। बाकी दोस्तों आपकी इच्छा कि आप क्या प्रीफर करते हैं। तो दोस्तों यह था एक छोटा सा वीडियो, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और नीचे एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें कि आपको यह वीडियो कैसा लगा। बाकी मैं मिलूंगा आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।